हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं PO part one guide one के धारा टू यानी clause 2 के बारे में। तो clause 2 आप जैसा कि जानते होंगे कि PA हो, MTS हो, POSTMAN हो, सभी में पूछे जाते हैं। तो ये सब के लिए कॉमन है। डिपार्टमेंटल के हर एक एग्जाम में po guide 1 से clause 2 आता ही है, तो आपको अच्छे से अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। po guide 1 का पहला धारा जो पहले वीडियो बना के पहले ही चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, तो देखते हैं धारा 2। तो धारा 2 कहता है type of post office यानी पोस्ट ऑफिस के प्रकार। तो देख लेते हैं। तो नॉर्मली सबको पता ही है कि डाकघर को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला प्रधान डाकघर, दूसरा उप डाकघर, तीसरा अतिरिक्त विभागीय शाखा डाकघर यानी ब्रांच पोस्ट ऑफिस। तो सामान्यतः पहले दो डाकघर में डाकघर के सभी तरह के कार्य, डाक संबंधी कार्य संपन्न होते हैं। शाखा डाकघर में साधारणतः डाक संबंधी मुख्य काम जैसे डाक वितरण और प्रेषण, रजिस्ट्री, वस्तुएं तथा और पार्सल को बुक कराया और उस भेजना, बचत बैंक जमा स्वीकार करना और बचत बैंक से निकासी करना तथा मनी ऑर्डर को जारी करना और भुगतान करना, ये सुविधाएं उपलब्ध है। यद्यपि ये सुविधाएं सीमित मात्रा में यहाँ उपलब्ध हैं। जहाँ तक जनता का संबंध है, उप डाकघर और प्रधान डाकघर द्वारा दी जाने वाली सेवाओं की किस्म में साधारणतः कोई फर्क नहीं होता, सिवाय कहीं-कहीं पर डाकघर बचत बैंक लेन देन के संबंध में फर्क होता है। तो नॉर्मली इसका कहने का मतलब ये है कि शाखा डाकघर में जो कार्य होते हैं वो एचओ और एसओ की तरह ही होते हैं, लेकिन यहाँ सीमित समय और सीमित मात्रा में काम किया जाता है। जैसे कैश लेन देन हो, उसकी सीमित मात्रा ही उपलब्ध होती है। तो डाकघर की तीन श्रेणियों में सबसे पहला श्रेणी जो आता है वो प्रधान डाकघर का आता है। तो उसके बारे में देख लेते हैं। हेड पोस्ट ऑफिस किसी सर्किल अध्यक्ष के मुख्यालय में स्थित प्रथम श्रेणी के प्रधान डाकघर या जहां इस प्रकार के एक से अधिक प्रधान डाकघर हो, वहां मुख्यालय में संबंध प्रधान डाकघर को प्रधान डाकघर कहा जाता है। टिप्पणी, टिप्पणी में विशेष टिप्पणी है जो देखते हैं। प्रथम श्रेणी डाकघर वरिष्ठ समय मान अधिकारी के नियंत्रण एवं पर्यवेक्षण अधिकारी होते हैं और उसको मुख्य पोस्ट मास्टर कहा जाता है। द्वितीय, द्वितीय श्रेणी प्रधान डाकघर ग्रुप बी अधिकारी के नियंत्रण एवं पर्यवेक्षण में रहेंगे और ये वरिष्ठ अधीक्षक डाकघर के अधीन रहेंगे। दूसरा आता है सब पोस्ट ऑफिस यानी उप डाकघर। तो उप डाकघर के बारे में देख लेते हैं। वह डाकघर जो प्रधान डाकघर के अधीन हो और जिसका प्रधान डाकघर से लेखा संबंध हो और जिसके धन संबंधी लेन देन को प्रधान डाकघर के लेखों में समाविष्ट किया जाता हो, उप डाकघर कहलाता है। उप डाकघर के प्रभारी को नया पोस्टमास्टर या उप डाकपाल कहा जाता है। दूसरा, दूसरा पॉइंट है इसका, किसी नगर या उसके उपनगरों में जहां प्रधान डाकघर पहले से स्थित है, ऐसी स्थिति में उप डाकघर को नगर उप डाकघर कहा जाता है यानी टाउन सब पोस्ट ऑफिस कहा जाता है।
और तीसरे टाइप का पोस्ट ऑफिस है ब्रांच पोस्ट ऑफिस, जिसे हम लोग शाखा डाकघर के नाम से जानते हैं। तो शाखा डाकघर, शाखा डाकघर उप डाकघर के निचले दर्जे का डाकघर होता है, जिसका संबंध, लेखा संबंध सीधे किसी प्रधान डाकघर या उप डाकघर से हो सकता है, जिसे इसका लेखा कार्यालय कहा जाता है। शाखा डाकघर से धन संबंधी लेन देन को प्रधान डाकघर या उप डाकघर के लेखों में समाविष्ट किया जाता है। दूसरा पॉइंट, शाखा डाकघर के इंचार्ज अधिकारी को शाखा पोस्टमास्टर कहा जाता है। किसी नगर या उसके उपनगरों में जहां प्रधान डाकघर भी हो, उप डाकघर भी हो, ऐसी स्थिति में अगर शाखा डाकघर खोले जाते हैं तो उसको नगर शाखा डाक कहा जाता है, जैसे टाउन ब्रांच पोस्ट ऑफिस कहा जाता है। डाकघर का काम मुख्यतः तीन प्रकार के ही पोस्ट ऑफिस में किया जाता है, head post office, sub post office और ब्रांच पोस्ट ऑफिस। और कुछ और पोस्ट ऑफिस भी हैं जो मुख्यतः धन संबंधी प्रेषण का काम न करके कुछ और विशेष वर्क के लिए वो पोस्ट ऑफिस को खोला गया है। तो उस प्रकार में ये सब भी सम्मिलित हैं, तो आज उस पर भी हम लोग देख लेते हैं। तो उसमें सबसे पहले आता है रात्रिकालीन डाकघर यानी नाइट पोस्ट ऑफिस। तो नाइट पोस्ट ऑफिस का क्या कार्य है वो हम देख लेते हैं। तो साधारणतः डाकघरों के काम करने का समय सर्किल द्वारा नियत होता है, यानी रात्रि डाकघर में काम करने का समय सर्किल के द्वारा तय किया जाता है। और फिर भी महानिदेशक या डीजी, जिसे हम लोग डीजी कहते हैं, किसी भी डाकघर के काम के समय को साढ़े आठ बजे रात्रि तक बढ़ा सकती है और उसे रविवार को भी खुलवा सकती है। ऐसे डाकघर को रात्रि डाकघर कहा जाएगा और इस संबंध में महानिदेशक उन्हें जो भी काम करने के लिए प्राधिकृत कर देंगे कर देंगे वे सारे कार्य ऐसे डाकघर को संपन्न करने होंगे। और बढ़ाए गए इस समय में ये डाकघर साधारणतः रजिस्ट्री की वस्तुएं, जिसमें वीपी यानी मूल्यदेय वस्तु भी शामिल होती है, वो बुक करेंगे, तार मनी ऑर्डर जारी करेंगे और भारतीय पोस्टल ऑर्डर और डाक टिकट की बिक्री करेंगे। बचत बुक खाते की रकम जमा करने और नगद पत्रों की बिक्री का काम केवल हफ्ते के दिन ही शाम सात बजे तक ही किया जाएगा। रविवार और राष्ट्रीय छुट्टी या अन्य डाकघर की छुट्टी के दिन भी रात्रिकालीन डाकघर सीमित घंटों के लिए कार्य करते हैं और ये डाकघर 10 बजे से लेकर 5 बजे तक केवल एक पारी यानी एक शिफ्ट में ही काम करते हैं। इन दिनों में डाकघर के वितरण का कार्य बंद रहता है और अतिरिक्त मनी ऑर्डर एवं बचत बैंक और डाकघर बचत बैंकों का भुगतान भी नहीं किया जाता है। पोस्ट ऑफिस के प्रकार में एक और प्रकार जुड़ जाता है जिसको नाम है चल डाकघर यानी मोबाइल पोस्ट ऑफिस। तो मोबाइल पोस्ट ऑफिस के बारे में जान लेते हैं। तो मोबाइल पोस्ट ऑफिस चलते डाकघर बम्बई, कलकत्ता, दिल्ली, मद्रास, अहमदाबाद, नागपुर, हैदराबाद, बेंगलोर, कानपुर, पूना, जयपुर, भिलाई औद्योगिक उपनगर में कार्य कर रहे हैं।
इन चल डाकघरों का उद्देश्य नगरों में विभिन्न विभिन्न इलाकों में नियत अनुसूची के अनुसार विभिन्न समय पर देर से भी डाक पोस्ट करने की सुविधा प्रदान करती है, ताकि वह हवाई डाक में डाली जा सके। मद्रास और नागपुर में चलते फिरते डाकघर में मनी ऑर्डर बुक करने की भी इजाज़त दी गई है। तो ये थे पोस्ट ऑफिस के प्रकार। तो आगे वीडियो में हम बात कर लेंगे कुछ और क्लॉज के बारे में।